उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था हमेशा से एक बड़ा मुद्दा रहा है। कानून व्यवस्था को लेकर दावा यह किया जाता है कि योगी राज में काफी बेहतर हुआ है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम पर अंकुश लगा है, माफिया राज खत्म हुआ है, महिलाओं की सुरक्षा बढ़ी है। लेकिन इन दावों पर खुद महिलाओं को कितना यकीन है? क्या महिलाएं योगी राज में खुद को सुरक्षित महसूस कर रही हैं और वो अपनी सुरक्षा को लेकर आगे और क्या कुछ सुझाव देना चाहती हैं, क्या उनकी सलाह है, क्या उम्मीदें हैं, इस पर बात करते हैं संगम नगरी Prayagraj के कटरा इलाके में मौजूद महिलाओं से, उनसे राय लेते हैं। आपसे जानना चाहेंगे क्या नाम है आपका और क्या करती हैं?
जी, मैं अधिवक्ता हूँ, अनामिका कौशिक मेरा नाम है।
ये बताइए कि आप योगी आदित्यनाथ की सरकार में खुद को कितना सुरक्षित महसूस करती हैं और सुरक्षा को लेकर और क्या सुझाव हैं आपके,
जी, योगी आदित्यनाथ जी की उसमें हम लोग बहुत अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। जगह-जगह पर उन्होंने मतलब कैमरे फिट करा दिए हैं और एक आने जाने का जो सर्कल है वो बहुत अच्छा हो गया है। हम स्टेशन से घर तक बहुत सुविधा से पहुंच सकते हैं, कॉलेज जा सकते हैं, यूनिवर्सिटी जा सकते हैं। कहीं पर भी महिलाओं को कोई भी डर नहीं है। एक नया कॉन्फिडेंट आ गया है कि उस नए कॉन्फिडेंट के साथ वो अपने आप को सोचती नहीं मैं अब हर मतलब देश के समाज के गंदे।
और क्या कुछ चाहते हैं कि और क्या सुधार होना चाहिए?
जी हाँ, मैं और ये कहना चाहती हूँ कि थोड़ा-सा और जो सड़कों पर जो कंप्यूटराइज़ थोड़ा-सा और माहौल कर दिया जाए, गली-गली में थोड़ा-सा और मतलब लाइटिंग की और कैमरे की व्यवस्था कर दी जाए और कभी कोई कारण होने पर महिलाओं पर इमीडिएटली जब वो चाहे तब वो पुलिस विभाग पर जाकर के अपने कैमरे को वो चेक करा सकती है, क्योंकि पुलिस विभाग कभी-कभी इस चीज़ को दिखाने के लिए रोक देता है, नहीं दिखाता है। लेकिन महिलाओं को इतना पावर मिल जाना चाहिए कि अगर महिलाएं अपनी सुविधा के लिए कि उनके साथ कुछ रास्ते में सड़क पे कुछ हुआ है तो वो इमीडिएटली जाकर के थाने पर वो चेक कर।
तब आपका सुझाव ये है कि रात के वक्त जो सड़कें हैं, जो गलियां हैं, उन पर लाइटिंग के पर्याप्त इंतजाम होने चाहिए, सीसीटीवी कैमरे लगे होने चाहिए और अगर उनको कभी कोई दिक्कत है वो पुलिस के पास या किसी अधिकारी के पास जाती हैं तो वहां तुरंत सुनवाई होनी चाहिए, एक्शन होना चाहिए।
जी।
मैम, आपका क्या नाम है और
मेरा नाम मंजुला श्रीवास्तव है।
आप कितनी संतुष्ट हैं कानून व्यवस्था को लेकर, अपनी सुरक्षा को लेकर, और क्या चाहती हैं?
देखिए, मैं योगी जी के हर सुविधा से संतुष्ट हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि कभी-कभी ऐसा होता है कि वारदात हो जाती है और पुलिस के पास जाया जाता है, पुलिस सुनने को तैयार है, एफआईआर करने को तैयार नहीं होती है। तो हमारा उनसे रिक्वेस्ट है कि पुलिस विभाग को ये उनको ये कड़ाई की जाए कि अगर कोई कंप्लेन लेके लेडीज जा रही है तो उस पर वो तुरंत कार्रवाई करे, तुरंत उनकी सुने।
मतलब सरकार की इच्छा शक्ति है, लेकिन जो सरकारी अमला है, जो इम्प्लीमेंट कराता है, उसको भी सक्रिय रहना चाहिए। आपका क्या नाम है?
सोनिका अग्रवाल हूँ।
सोनिका जी, बताइए कि खुद को कितना सुरक्षित महसूस कर रही हैं पिछले कुछ 7 सालों में और क्या चाहती हैं कि और क्या सुधार होना चाहिए?
सबसे पहली बात तो इन 10 सालों में खासकर मोदी जी योगी जी की सरकार में हमें पहली बार ये एहसास हुआ है कि हम बहुत अधिक सुरक्षित हैं। आज इसी बात का नमूना है कि गांव और देहात से लड़कियां यहां आकर पढ़ रही हैं और अपना कैरियर बना रही हैं, न केवल Prayagraj में बल्कि देश और विदेश के अलग अलग कोनों में। यहाँ पर एक नया काम ये कर सकते हैं कि टेक्नोलॉजी शुरू हो गई है, एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया जाए कि रात बिरात अगर किसी लड़की को स्टेशन से कहीं आना है तो वो ऑनलाइन भी ओला वगैरह बुक कर सके, जिसमें वो स्पेशली डिजाइंड हो। और रात में कहीं अगर कोई होटल हो तो स्पेशली डिजाइन सरकारी भी हॉस्टल्स हो जहाँ पे वो कमरे रात में आके बुक करा सके। ये एक नई चीज वो कर सकते हैं। जो विधवा महिलाएं हैं उनके लिए कुछ अलग से रोजगार और अलग से कुछ ला सके, जिससे वो अपना, अगर मान लीजिए परिवार और ससुराल दोनों ने छोड़ दिया तो वो आप अपने बच्चे के साथ अपना एक सम्मानपूर्वक जीवन कैसे बिताएं, इस तरफ भी अगर मोदी सरकार देखे तो ये एक महिलाओं के लिए एक अच्छा कदम होगा और महिलाएं इससे बहुत अधिक खुश होंगी। यहाँ पर ये मैं कहना चाहती हूँ कि कुछ और आपने पूछा ना कि और क्या कर सकती है।
बिल्कुल, काफी अच्छे सुझाव आपके हैं। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सरोज गुप्ता है।
सरोज जी, आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो घर की बेटियां हैं, बहुएं हैं, वो सुरक्षित तरीके से सड़क पर निकलें, इसके लिए और क्या कदम उठाए जाने चाहिए?
देखिए, जब बहू बेटियों के साथ कोई वारदात होती है तो तुरंत तुरंत पुलिस विभाग को इस पर तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए और उसमें देरी होती है। मैं खुद भुक्त भोगी हूँ। मेरे अपने पड़ोसी ने ही मेरी जमीन पर कब्जा कर रखा और मेरे साथ मारपीट भी की और मैंने FIR दर्ज करवाना चाहा तो उल्टी जो उस व्यक्ति ने दबाव में डलवा कर पुलिस से उल्टी सीधी धाराएं डलवा दी और मेरे ऊपर मुकदमा भी कायम कर दिया, जिसकी वजह से मुझे
क्या चाहती हैं अब आपकी महिलाओं के लिए और क्या कुछ करे योगी सरकार?
नहीं, मतलब महिलाओं के साथ न्याय होना चाहिए। लोगों के दबाव में और राजनीतिक दबाव में आकर के उनका पक्ष न लिया जाए। जो दूध का दूध है, पानी का पानी किया जाए, उसको पता लगाना चाहिए और किसी भी महिला, चाहे कोई भी महिला हो, उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए।
निश्चित तौर पर जो है, जो सुरक्षा का एक माहौल तो बना है, लेकिन महिलाओं को दूसरी जगहों पर भी अपने अधिकार के लिए लड़ना पड़ता है, वहां भी उनको इंसाफ मिलना चाहिए। क्या नाम है आपका?
सोनू भार्गव।
सोनू जी, ये बताइए कि खुद को कितना सुरक्षित महसूस करती हैं और क्या चाहती हैं?
और
बताइए बताइए जी।
जैसे कि अभी आपको सोनका जी ने बताया कि यहाँ हमारे यहाँ ये लड़कियां आकर के पढ़ाई करती हैं और वो अपने आप को बहुत सुरक्षित महसूस करती है। उन्होंने तो बहुत अच्छा काम किया है, आगे भी वो ऐसे ही करते रहें।
अच्छा काम किया है, आगे भी करती रहें, ये इस तरीके का सुझाव है। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम विजय लक्ष्मी है।
क्या चाहती हैं आपकी और क्या सुधार किया जाए?
मैं भी योगी जी के राज में हम लोगों को बहुत सुरक्षित मिला, ऐसा नहीं है कोई परेशानी ऐसे नहीं होती है। रात में भी निकल जाते हैं तो कोई डर भी नहीं रहती है। आगे हमारे बच्चे भी जो भविष्य में हैं उनको भी सुरक्षित रहा जाए बस।
और सर आपका क्या नाम है?
मेरा उमा जायसवाल।
क्या चाहती हैं और?
मैं ये चाहती हूँ जो भी स्मार्ट सिटी में हम लोग की फील्ड गई है उसके लिए कुछ तो मुआवजा दें। और समाज में जो असुरक्षित स्त्रियां हैं, जिनका घर एकदम चला गया, वो सड़क पर आ गई हैं, उसके लिए तो मुआवजा दें। जमीन ले लें, जमीन गवर्नमेंट की है, परंतु जो बिल्डिंग बनी थी गिराई थी उसका मुआवजा तो, जो क्रैक हो गई है पूरी बिल्डिंग वो गिर गई है, वो कहाँ जाए बेचारी, वो किससे मांगे? रिटायरमेंट इंसान कहाँ जाएगा? तो इसके लिए मैं उनसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करती हूँ।
खुद को लेकिन बाहर निकलती हैं तो सुरक्षित महसूस करती हैं?
सुरक्षित महसूस करती हूँ, घर में तो असुरक्षित है ना, बेघर का फिर कहाँ घर होगा?
अच्छा, कुंभ के मद्देनजर जो चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है, शहर का विकास किया जा रहा है, उसमें आपका घर गया है और चाहती हैं कि जिनके भी घर गिराए जाएं उनको पर्याप्त जो है वो मुआवजा दिया जाए या उनके रहने की वैकल्पिक व्यवस्था की जाए। आपसे अनुरोध कर रहे हैं कि जब तक कार्यक्रम चले तब तक शांति से खड़े रहिए। जी बताइए, क्या कहना है आपका?
मैं विशाखा मिश्रा, एक समाज सेविका के नाते मैं ये कहती हूँ कि पहले 10 साल पहले जैसे महिलाएं नहीं निकल पाती थी घरों से, लेकिन आज हम लोग बहुत योगी जी की सरकार में अपने को सुरक्षित महसूस करते हैं।
जी जी,
पहले हॉस्टल्स होते थे लड़कों के, लड़के बाहर से आके रहते थे, लेकिन आज लड़कियां भी निकल के आ रही हैं अपने गांव देश को छोड़ के उच्चतम शिक्षा की तैयारी कर रही हैं।
चाहते संतुष्ट हैं जो कानून व्यवस्था है?
संतुष्ट हैं। और जो भी कानून औरतों के लिए
अरे आप लोगों से अनुरोध है कि शांत रहिए, थोड़े सा ना बात करने दीजिए, आप लोग लगातार बोले जा रहे हैं।
काफी कानून लाए गए हैं, लेकिन उनका उन तक पहुंचना नहीं हो पा रहा है। तो ये कम्युनिकेशन जो गैप हो रहा है वो औरतों के पास जाके मिटाया जाए, उनको ये बताया जाए कि आपके लिए क्या क्या अधिकार, क्या क्या नियम, क्या क्या कानून सरकार ने जागरूक
मतलब जागरूकता कर अभियान चलाया जाना चाहिए ताकि जो है, अभी आपसे बात नहीं हुई है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रभा आनंद है।
जी, क्या चाहती हैं आप?
मैं योगी जी से संतुष्ट हूँ उनके हर कार्य से, पर थोड़ा सा ये मुझे है कि मैं भी इससे पुलिस वो हमारे तो कोई सुनवाई नहीं करती। जैसे कि हमारे मकान में भी किराएदार हैं और उन्होंने मेरा को लिया और मैं FIR कराने गई थी तो वहाँ पे नहीं, हम लोगों को, मैं लेडीज गई थी, उन्होंने वो नहीं किया कार्य और आज तक हमारा तो ये।
जी जी बताइए जल्दी से कहें।
यहाँ ये कहना चाहूंगी कि मोदी सरकार ने बहुत अच्छी योजनाएं लाई हैं, 100 नंबर है, 19-20 है, लेकिन जो बीच में आला अधिकारी हमारी भाजपा सरकार को बर्बाद कर रहे हैं उन पर कड़ी कार्रवाई हो, जिससे जनता का हक जनता को मिले। रेहड़ी पटरी दुकानदारों में भी जो औरतें बेचारी अपना स्वरोजगार कर रही हैं, सड़क पर अतिक्रमण के नाम पे भगाया जाता है, जो अधिकारी ये काम कर रहा है उस पर रोक लगाई जाए। और हम पूरी उम्मीद है, हमें पूरी उम्मीद है अधिकारी उस चीज को खराब कर रहे हैं।
मतलब सरकारी अमले पर अंकुश लगाए जाने की जरूरत है। क्या चाहती हैं आप बताइए।
जी हाँ, ये हमारी जो सोनिका मैडम जी ने बताया है, बिल्कुल सही कहा है कि जो ये सड़कों पर महिलाएं हैं और इनके प्रति भी कुछ सुविधाओं को मतलब आगे बढ़ाया जाए, जो
जो रोजगार स्वयं स्वनिधि के जरिए कर रही है आज रेहड़ी पटरी।
जी, और आगे का बाकी का।
आप क्या कहना है, जल्दी से कहिए।
प्रशासन ने तो काफी सुविधाएं दे रखी हैं, लेकिन जो पुलिस प्रशासन है, हमारे जो पुलिस भाई हैं उनसे मैं अनुरोध करूंगी कि वो महिलाएं जब वहां पे चौकी पे जाएं तो उनकी जो समस्या है उनको सुने और उस पर FIR दर्ज कराएं, जिससे कि उनको अपने अधिकार का।
जी जी बिल्कुल, आपका क्या कहना है?
देखिए, हम तो यही कहेंगे कि वैसे तो उन्होंने लेडीज के लिए कानून बहुत बनाए हैं और हम इसके थोड़ा सा वो लड़कों के भी बहुत ध्यान दें, क्योंकि औरतें जो हैं जितने कानून बना उसका मिसयूज भी बहुत कर रही हैं। आज की जो जनरेशन है, लड़कियां हैं, वो उस कानून का इतना यूज, हाँ, दुरुपयोग ना होना पाए, नए नए घर इस चीज को लेकर बर्बाद होता है।
मतलब दुरुपयोग ना होने पाए कानून। निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि जो संगम नगरी Prayagraj की महिलाएं हैं वो योगी राज में जो कानून व्यवस्था है, जो महिलाओं की सुरक्षा का मामला है, उससे काफी संतुष्ट हैं। सरकार द्वारा जो कदम उठाए गए हैं उसकी जमकर तारीफ कर रही हैं, लेकिन साथ ही साथ इनका ये सुझाव भी है कि जो पुलिस के लोग हैं, दूसरे सरकारी अमले के लोग हैं, वो भी सक्रिय रहें, संवेदनशील रहें और महिलाओं की जो समस्या आती है उसको ठीक से सुने और उसे दूर करने की कोशिश भी करें। Mohammad Moin, ABP network, Prayagraj.